हेलो एवरीवन, एक्चुअली बहुत समय से एक डिमांड आ रही थी कि एक स्ट्रैटेजी ऐसा डिस्कस किया जाए जिसके कारण CDPO का जो एग्जामिनेशन आप लोगों का है या अपकमिंग जो भी दो तीन महीने में एग्जामिनेशन होना है उसके प्रिपरेशन कैसे करें। ये एकदम से नया गेटअप में देख रहे होगे, समझ सकते हैं, शौक से नहीं है, मजबूरी है, करना पड़ा है। खैर, तो हम लोग अभी बात कर रहे हैं कि कैसे अगर UPSC का exam भी डिले हो गया है, BPSC 67 भी डिले होगा और CDPO का भी, तो आप लोगों को एक टाइम मिल गया है exam की तैयारी करने का। एग्जामिनेशन की तैयारी के दौरान जब भी exam की तैयारी करते हैं तो कई सारी समस्याएं होती है, कैसे क्या करें, किस स्टेज कैसे तैयारी करें और कैसे एकदम परफेक्ट अच्छे से तैयारी करते हुए निकल जाएं। और मेरा वीडियो बनाने का इसके साथ साथ एक और मकसद होता है। मकसद ये होता है कि आप तैयारी तो बहुत अच्छी कर ही लें, साथ में बहुत स्ट्रेस ना हो, यानी एक ऐसा रास्ता आपको दिखाया जाए जिसके कारण बहुत ईजिली आप exam को क्रैक कर सकें। सारी वीडियोस मेरी ऑलमोस्ट इसी पे बेस होती है, इसी पे बेस्ड होती है और काम भी करती है, ये आप ही लोग बताते हो। खैर, अभी हम लोग जो बात कर रहे हैं वो कर रहे हैं अभी अपकमिंग कोई भी एग्जामिनेशन इंक्लूडिंग UPSC, BPSC, UPPSC, जो भी exam CDPO का exam हो रहा है, इसमें कई सारे न्यू कमर हैं जो बिल्कुल एंट्री कर रहे हैं। अब समझ नहीं आ रहा था कि आ रहा होगा कि कैसे exam को हम क्रैक करें, किस तरह से स्ट्रैटेजी हमारी हो। तो थ्री वे स्ट्रैटेजी की, थ्री वे स्टेप की हम लोग बात करेंगे। थ्री स्टेप में आप अपने exam की पूरी तैयारी कर सकते हैं और बड़े ही आसानी से। इसमें सबसे अहम आपका फर्स्ट स्टेप ही है, लेकिन एक तो बिलीव करना होगा कि आप जो कर रहे हैं वो ठीक है, और दूसरा कि जितना आप कर रहे हैं उसको बहुत ही अच्छे से करना है, उसमें फिर ढिलाई नहीं होनी चाहिए, फिर गड़बड़। अभी हम लोग, अभी मैं आपसे बात करूंगा कि फर्स्ट स्टेज में क्या, सेकेंड में थर्ड, लेकिन उसके पहले एक छोटा सा और, छोटा सा ये, छोटा सा ये कि तीनों स्टेज एक दूसरे से रिलेटेड है, लेकिन जो पहला स्टेज है आपका, इसके अंदर हम लोगों ने लिमिटेड सब्जेक्ट लिया है और उस सब्जेक्ट के अंदर सिर्फ इंपॉर्टेंट एरिया को लिया है। पहले उसी को कवर करना है और कवर करते ही हिम्मत के साथ छोड़ देना है। अब आपको लगे इसमें हिम्मत की क्या ज़रूरत है, बहुत ज़रूरत है। हिम्मत की तो इतनी ज़रूरत है कि आप सोच नहीं सकते। आप लोगों को लगता होगा कि ये मजाक है, लेकिन ये मजाक नहीं है। बहुत हिम्मत चाहिए किसी सब्जेक्ट को इतना पढ़ के रोक देना और ये मानना कि बस हम पहली बार में इतना ही पढ़ेंगे, हम सेकेंड राउंड में और जो पढ़ना होगा पढ़ेंगे।
ये बहुत ही हिम्मत चाहिए इसके लिए। तो आपको जो भी मैं दे रहा हूँ उसके अकॉर्डिंग आपको पढ़ना है और उसको रोक देना है, ठीक है। पढ़ना है और पढ़ के उसको रोक देना है, फिर दूसरे सब्जेक्ट, फिर तीसरे सब्जेक्ट, इस तरह से सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हम लोग चलेंगे। और ये जो लिंक है इसका पूरा स्टेप का, ये आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं मॉडर्न हिस्ट्री। हिस्ट्री के अंदर मॉडर्न हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट रोल है। तो मॉडर्न हिस्ट्री को कैसे करेंगे? तो मॉडर्न हिस्ट्री के अंदर स्टेज, पहले स्टेप में क्या क्या करें? तो मॉडर्न हिस्ट्री में इधर उधर कुछ नहीं पढ़ना, सीधा आप हिट कीजिए टॉपिक को, सीधा टॉपिक हिट कीजिए, चैप्टर हिट कीजिए। 18 यानी भारत का जो स्वतंत्रता संघर्ष है उसको सीधा उठाइए और उसमें 1857 बंगाल विभाजन, स्वदेशी मूवमेंट, होम रूल लीग आंदोलन, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, और इसका इंग्लिश भी है, इंग्लिश भी दे दिया गया है, दोनों डाउनलोड कर लीजिएगा आप लोग। क्विट इंडिया मूवमेंट, भारत छोड़ो आंदोलन, किसान और जनजातीय आंदोलन, उसके अलावा जो और रेवोल्यूशनरी मूवमेंट हुआ था, क्रांतिकारी आंदोलन हुआ था, उसको देख लीजिएगा। रॉलेट एक्ट, जालियांवाला बाग हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन, साइमन कमीशन, बेबल योजना, क्रिप्स योजना, cabinet mission, Mountbatten plan, Nehru report, गोलमेज सम्मेलन, कांग्रेस सेशन, जितने भी कांग्रेस सेशन हुए हुए, गवर्नर जनरल और वायसराय के पीरियड में जो जो हुआ है वो, संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट और एजुकेशनल डेवलपमेंट, साथ ही कल्चरल एंड सोशल जो रिफॉर्म हुआ था उसको देखना है, न्यूज़पेपर, मैगजीन्स और उसके उसके राइटर। इसके अलावे भी इसके अंदर टॉपिक है, इसको देख के बंद कर दीजिएगा। इतना देख के मॉडर्न इंडिया को स्टॉप कर देना है, फिर मॉडर्न इंडिया में हाथ नहीं लगाना है, ठीक है। और जब इसको आप बंद कर देंगे, इसको जब आप बंद कर देंगे, अच्छा अच्छे से पूरा वीडियो समझ लीजिए कैसे क्या करना है। इसको जब बंद करेंगे तो सेकेंड आपका आएगा वो है ज्योग्राफी, उसको हम लोग भूगोल कहेंगे। इस भूगोल के अंदर क्या होगा, इस भूगोल के अंदर, इस ज्योग्राफी के अंदर सबसे पहले तो लैटिट्यूड एंड लॉन्गिट्यूड, अक्षांश और देशांतर, इसको समझ लेना है। हमारे सोलर सिस्टम को समझ लेना है, ज़्यादा यूनिवर्स में भी नहीं घूमना है, सोलर सिस्टम को पहले समझ लीजिएगा, क्योंकि हम हर अलग अलग स्टेप की बात कर रहे हैं, सोलर सिस्टम समझ लेना है। इसके बाद ध्यान रखना, ज्योग्राफी को Indian geography and world geography में चेंज नहीं करना, डिवाइड नहीं करना है कि कौन इंडियन है कौन वर्ल्ड, नहीं करना। एकदम कॉमन वे में आप उसके बाद, क्योंकि क्योंकि आप लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड अक्षांश देशांतर डिवाइड नहीं कर पाएंगे, आप सोलर सिस्टम डिवाइड नहीं कर पाओगे अमेरिका का और इंडिया का। उसी तरह से जो भी माउंटेन है, प्लेटू है, यानी जो भी पर्वत है, जो भी पठार है, जो भी पठार है, जो भी पर्वत है, उसके अलावा नदी, झील, डेजर्ट, मरुस्थल, घास के मैदान, जो भी वेजिटेशन है, वनस्पति है, जो भी स्ट्रेट है, जल संधि है, जलप्रपात, द्वीप समूह, आइसलैंड, लैंड लॉक्ड कंट्री और अलग अलग इंपॉर्टेंट देश की सीमाएँ जैसे फिलिस्तीन और इसराइल, सीरिया, ये यहाँ पे जो भी चल रहा है उसको एक बार देख लेना है। और ये क्या हुआ अब फिर से समझिए, जितने भी माउंटेन है वो इंडिया के है कि वर्ल्ड के है, पठार है, जो भी इंपॉर्टेंट है, मरुस्थल है, वो सबको एक राउंड में पढ़ लीजिएगा। ज्योग्राफी यहीं पे पढ़ के बंद कर दीजिएगा, फर्स्ट स्टेप में यहीं पे पढ़ के बंद कर देना है, ठीक है। तीसरा, ये ज्योग्राफी हो गया। पॉलिटी क्या करना है, पॉलिटी के अंदर आपको कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, संविधान सभा, उसके बाद प्रियम्बल, उद्देशिका, part one, two, three and four and four A, यानी part one state and state, दूसरा part two citizenship, part three fundamental right, part four, part four में DPSP and four A fundamental duty, इतना कर लीजिए। उसके बाद कैसे पढ़ना है अभी पॉलिटी को, कैसे और करना है, कहाँ है यहाँ पे, हाँ, राष्ट्रपति प्रेसिडेंट पढ़ना है, फिर गवर्नर, साथ में प्रेसिडेंट जैसे ही पढ़ें तुरंत गवर्नर, प्राइम मिनिस्टर जैसे ही पढ़ें तुरंत चीफ मिनिस्टर, कैबिनेट या काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, कैबिनेट और मंत्री परिषद, सेंटर का पढ़ें तुरंत स्टेट। उसके बाद संसद के क्या काम है और राज्य विधानमंडल के क्या काम है, कैसे अध्यक्ष का चुनाव होता है, उपाध्यक्ष का, इसको देख लेना है, कैसे विधानसभा विधान परिषद होती है उसको देखना है। इसके अलावा बजट अलग से कर दिया गया है, बजट को अलग से देख लीजिएगा, उसका सारे प्रोसेस स्टेप को देख लेना है। इमरजेंसी प्रोविजन, आपात उपबंध, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, संविधान संशोधन कैसे होता है, इलेक्शन कमीशन, निर्वाचन आयोग, फिनांस कमीशन, वित्त आयोग, जो भी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, शेड्यूल है एंड पार्ट है, उसको देख लेना। नगर पालिका, पंचायत, साथ में जुडिशियरी सिस्टम, हमारा जो न्यायपालिका है वो, दल बदल कानून, राज्य मानवाधिकार आयोग और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, और पॉलिटिकल पार्टीज को मान्यता कैसे मिलती है, कौन स्टेट पार्टी है, कौन सेंटर पार्टी है, उसको बंद कर दीजिएगा। बहुत टाइम नहीं लगेगा, आपको भी सुनने में लग रहा होगा सब कवर, सब नहीं, बहुत कुछ छूटा हुआ भी है। उसके बाद सबसे बड़ी समस्या तो होती है अर्थशास्त्र के अंदर, इकोनॉमिक्स के अंदर, कि इकोनॉमिक्स को कैसे टेकल करें। देखिए, इकोनॉमिक्स के अंदर कई सारे इंपॉर्टेंट वर्ड होते हैं, आपको फर्स्ट स्टेज में इकोनॉमिक्स के सारे वर्ड्स को क्लियर करने हैं। वर्ड्स, पहला जीडीपी, जीएनपी, एनएनपी, एनडीपी, और क्या है, साधन लागत, ठीक है, फैक्टर कॉस्ट, नेशनल इनकम राष्ट्रीय आय, पर कैपिटा इनकम प्रति व्यक्ति आय, इन्फ्लेशन क्या होता है, हेडलाइन इन्फ्लेशन, कोर इन्फ्लेशन क्या होता है। उसके अलावा repo rate, reverse repo rate, C R R, S L R, manufacturing क्या होता है, कंस्ट्रक्शन निर्माण विनिर्माण क्या होता है, अर्थव्यवस्था के प्रकार टाइप्स ऑफ इकोनॉमी और अर्थव्यवस्था का क्षेत्र एरिया ऑफ इकोनॉमी, क्या कौन कौन सा एरिया, प्राथमिक, सेकेंडरी, थर्ड, टर्शियरी, इस तरह से। बैंकिंग सिस्टम देख लीजिएगा, आरबीआई कैसे काम करती है और कैसे लोन देती है, बैंक का सिस्टम कैसे काम करता है। शेयर मार्केट में सेबी कैसे काम करता है, शेयर मार्केट को देख लेना है। प्राइमरी मार्केट क्या होता है, सेकेंडरी मार्केट क्या होता है। सब्सिडी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बैलेंस ऑफ पेमेंट और ट्रेड ऑफ पेमेंट, भुगतान संतुलन और व्यापार संतुलन, और पीडीएस सार्वजनिक वितरण प्रणाली, इतना आपको अभी इसमें देखना है। उसके बाद बजट और उससे रिलेटेड कुछ और वर्ड है जो कि इंपॉर्टेंट है, जैसे फिस्कल डेफिसिट, राजको राजस्व घाटा, राजस्व घाटा, राजकोषीय घाटा, राज सॉरी रेवेन्यू डेफिसिट, राजस्व घाटा, फिस्कल डेफिसिट, राजकोषीय घाटा। उसके बाद पूंजीगत घाटा, कैपिटल डेफिसिट। उसी तरह से राजस्व प्राप्ति, पूंजीगत प्राप्ति, बजट घाटा, प्राथमिक घाटा यानी प्राइमरी घाटा क्या होता है उसको देख लेना है। तो ये हो गया आपका इकोनॉमिक्स। अब आता है लास्ट फर्स्ट स्टेप में आपको जो करना है वो है बायो, बायोलॉजी। बायोलॉजी के अंदर ज़्यादा नहीं, मानव यानी इंसान और पेड़ पौधे को जितना डिजीज होता है इंपॉर्टेंट वो और उसके होने के कारण, पहला। दूसरा कोशिका यानी सेल, तो कोशिका से रिलेटेड सेल डिवीजन से लेके सब कुछ यूकैरियोटिक और प्री कैरियोटिक जो कोशिका होती है, एनिमल हमने प्लांट के अंदर अलग होता है, एनिमल एनिमल सेल अलग होता है, तो animal cell and plant cell में क्या अंतर है उसको देख लेना है। न्यूट्रिशन यानी पोषण की बात करना है, ब्लड का जो ग्रुप होता है अलग अलग उसको देख लेना है। मानव का जो अपना फिजिकल स्ट्रक्चर है, शरीर तंत्र, उसके अंदर जैसे पाच, पाचन तंत्र, उत्सर्जन तंत्र, अंतःस्रावी श्वसन, रेस्पिरेटरी सिस्टम, परिसंचरण तंत्र, कंकाल तंत्र, तंत्रिका तंत्र, प्रजनन तंत्र, ये सब दिया है। इसके अलावा नेत्र यानी आंख और आंख से संबंधित रोग, आंख और आंख से संबंधित रोग, तो ये सारी चीजें दी गई है। अब ये बायोलॉजी के अंदर है, ठीक है, ये जो है वो विज्ञान के अंदर है, तो इसको आपने देख लिया। क्या क्या हो गया, हिस्ट्री हो गया, modern history, geography, polity, economics और बायोलॉजी, इतना हो गया फर्स्ट स्टेज के अंदर। यहाँ पे कोई करंट इंक्लूड नहीं किया गया और कुछ नहीं किया गया। सेकेंड स्टेप के अंदर जैसे ही आप आएंगे, आप कहोगे सेकेंड में जैसे ही आएंगे, अब ऊपर के जो भी सब्जेक्ट है उसमें जो जो चैप्टर छूट गया उसको इंक्लूड कर लीजिएगा। साथ में फिजिक्स, केमिस्ट्री आपको कर लेना है, Medieval history and modern history कर लेना है, sorry medieval and ancient history कर लेना है। इसके अलावा ecology, environment and science and tech का टॉपिक छूट रहा है, उसको आप लोग सेकेंड स्टेज में करके करंट अफेयर्स को कर लीजिएगा, ठीक है। सेकेंड स्टेप में जब उसको कर लीजिएगा तब करंट अफेयर्स कीजिएगा, और तब थर्ड स्टेज आएगा जहां पे आपको केवल और केवल रिवीजन करना है, बार बार रिवाइज करना है, और कुछ नया नया कुछ मिल गया तो उसको देख लीजिएगा, फिर करंट अफेयर्स होगा। लेकिन आपको याद ये रखना है, हर एक स्टेप में, हर एक स्टेप में आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जरूर सॉल्व करने हैं। हर एक स्टेप में आपको प्रीवियस ईयर का पेपर सॉल्व करना है, नए क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, किसी भी टेस्ट सीरीज का क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए, लेकिन आपको रेगुलर बेसिस पे फर्स्ट स्टेज में भी चैप्टर पढ़ा क्वेश्चन सॉल्व, चैप्टर पढ़ा क्वेश्चन सॉल्व, सेकेंड में भी, थर्ड में भी, और क्वेश्चन सॉल्व डेली करना है, रिवीजन डेली करना है। तो इस तरीके से आप अपने स्टेप को फिनिश करते चलिए। आप पहले स्टेप को पहले कर लीजिए, उसके बाद सब कुछ समझ में आने लगे। आप कहोगे सेकेंड में आपने टॉपिक क्यों नहीं लिखा, जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जैसे ही पहला स्टेप आप पूरा करेंगे आपको सब कुछ समझ में आ रहा है कि क्या छूट रहा है, क्या रह रहा है, क्योंकि आप क्वेश्चंस भी सॉल्व कर रहे हैं, कहाँ से क्वेश्चन नहीं बन रहा है, वो सारे चीज़ सारा अपने आप क्लियर हो जाएगा। आप आराम से इसको कर लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपके काम की होगी और इसको करिए और हंड्रेड परसेंट फ़ायदा होगा, हंड्रेड परसेंट फ़ायदा होना है। तो आप इसको करके देखिए और बताइए कैसा लगा।